डियर स्टूडेंट्स, ये आज के उर्दू पेपर की वाई सीरीज़ है, तो आप वाई सीरीज़ को भी देख लें। देखिए, पहला सवाल तीनों सीरीज़ में एक जैसा ही पूछा गया था। आ, वैसे ये मैंने आपको बता दिया है, लेकिन फिर भी देख लें। ताजमहल डैश के किनारे वाक़ है, तो यहाँ पर आएगा जमुना। ताजमहल को शाहजहाँ ने तामीर करवाया। ताजमहल का शुमार दुनिया के आठ अजूबों में होता है। आगरा रियासत उत्तर प्रदेश का एक शहर है और माहौलियाती आलूदगी की वजह से ताजमहल का हुस्न मुतासिर होता है। ठीक है, तो एक्स और जेड सीरीज़ के स्टूडेंट्स भी देख लें, यहाँ पर संग मरमर नहीं बल्कि हुस्न आएगा। ठीक है, उसके बाद दूसरे सवाल को देखें। ये इक्तिबा ये शेरी जुज़ मरसिया से लिया गया था, तो ये मरसिया का जुज़ है। तो ये शेरी जुज़ किस सिन्फ़ शायरी से लिया गया? तो ये लिया गया था मरसिया से। उसके बाद ये शेरी जुज़ किसके किसकी मरसिया से अक्स किया गया है? तो ये है मिर्ज़ा दबीर। तो मिर्ज़ा दबीर का ये मरसिया है। उसके बाद सिब्त मुस्तफ़ा से कौन सी शख्सियत मुराद है? तो ये इसका सही आंसर है इमाम हसन। उसके बाद है पानी की दरख्वास्त रद्द होने की सूरत में कौन सी दो चीज़ें जाने का ख़तरा है? तो इसका सही आंसर है जान और आबरू। आबरू इज़्ज़त को कहते हैं। उसके बाद पाँचवें नंबर पर है दूसरे मिसरे में ले तो चला हूँ से कौन मुराद है? तो इसका सही आंसर है अलिफ पार्ट हज़रत अली असगर। क्लियर। उसके बाद बाकी सेम टू सेम वैसे ही सवालात हैं जो एक्स और जेड सीरीज़ में थे, फिर भी रिपीट कर देता हूँ। रात का मंज़र, यहाँ पर पहला सवाल है, बरस की किस रात को बूढ़ा घर में अकेला बैठा है? तो आखिर रात को, बरस की आखिर रात को बूढ़ा घर में अकेला बैठा है। रात का मंज़र कैसा है? तो रात का मंज़र डरावना है। रात के वक्त क्या कड़कती है? तो बिजली। बूढ़ा किस ज़माने को याद करता है? तो यहाँ पर आएगा गुजरे हुए ज़माने को या पिछले ज़माने को। बूढ़े ने अपने हाथों से जिस्म के किस हिस्से को ढका है? तो यहाँ पर इसका आंसर देखें, हाथों से ढके हुए मुंह पर, तो इसका आंसर मुंह पर आएगा। ठीक है, एक्स और जेड सीरीज़ के भी स्टूडेंट्स इसको देख लेना, क्योंकि मैंने जल्दबाजी में इबारत को रीड नहीं किया था। उसके बाद मुज़क्कर और मुअन्नस बहुत आसान है, बार बार कह रहा हूँ। तनख्वाह मुअन्नस है, पानी मुज़क्कर है, शरबत मुज़क्कर है, रुमाल मुज़क्कर है। उसके बाद वाहिद जमा कुर्सी वाहिद है, वालिदैन जमा है, तस्वीर वाहिद है, असबाब जमा आएगा यहाँ पर, ठीक है। तो आपने जो सेंटेंसेस बनाए होंगे वो ठीक होंगे। बाकी सारा का सारा सेम पेपर वही है जो एक्स और जेड सीरीज़ को पूछा गया था। तो इस जुमले में जाने वाला वापस कहाँ आता है, इस जुमले में जाने वाला कवायद के लिहाज से फ़ाइल है। उसके बाद नदीम एक काबिल लड़का है, तो यहाँ पर काबिल इसमें सिफत है। उसके बाद है शानदार इमारत है, तो इमारत शानदार यहाँ पर इसमें सिफत आएगा। थोड़ा सा आटा लाओ, तो यहाँ पर थोड़ा सा सिफत मकदारी है। रशीद ने कुत्ते को मारा, तो इस जुमले में रशीद जो है फ़ाइल आएगा। बाकी सारे क्वेश्चंस जो हैं वो वही हैं। आग बगूला होना, बहुत गुस्सा होना, बाग बाग होना, खुश होना, एक न सुनना, एक न सुनना, बात न मानना, ठीक है। तो तरकीब नहवी वही है जो मैंने आपको पहले भी समझाई एक्स और जेड सीरीज़ में। बाकी बहुत आसान था पेपर, कोई मुश्किल नहीं था। ये सभी सवालात बहुत आसान पूछे गए थे, बहुत आसान थे, सारे के सारे सवालात आपको कराए गए थे। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपने सिर्फ जो थर्टीन्थ क्वेश्चन था, यहाँ पर आपने सिर्फ दो सवालों के जवाब लिखने थे, ठीक है। तो चार में से आपको कोई दो करने थे, बहुत आसान थे। तो जिन स्टूडेंट्स ने ये थर्ड पार्ट किया होगा तो उनको मैं बता दूं, कता के लफ्ज़ी मानी है टुकड़े के, टुकड़े, ठीक है। कत्ता के लफ्ज़ी मानी टुकड़े के हैं। तो आपके निसाब में जो कत्ता शामिल है वो है नौकरों पर सख्त गिरी करने का अंजाम, हाली ने लिखा था। बहुत आसान पेपर था, ठीक है। बाकी ख़त और मजमून वगैरह वो सेम ही था।